Hello everyone, welcome to Hiral's Homespun Tales. आज हम बनाएंगे crispy and tasty onion khakhra. तो चलिए इसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिए हैं टू onions, जिन्हें आप इस तरह से ग्रेट कर सकते हैं या फिर इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। तो मैं पर्सनली पेस्ट प्रेफर करती हूँ, तो इसलिए मैं onions को चॉप करके एक फ़ाइन पेस्ट रेडी कर लूँगी। तो आप चाहे तो ज़रूरत पड़े तो few drops of water add करके इसका एक फ़ाइन पेस्ट रेडी कर सकते हैं। तो ये रहा onion पेस्ट और इसे अब हम ऐड कर देंगे wheat flour में। तो मैंने onion पेस्ट ऐड कर दिया है और इसमें हम डालेंगे ajwain, black pepper powder, jeera, जिसे मैं हाथों के बीच में इस तरह से क्रश करके ऐड कर लूँगी, और Salt to taste. अब इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून ऑफ ghee और साथ ही वन टीस्पून ऑफ oil. तो हमने टू टीस्पून मोइन दिया है। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो जो onion की पेस्ट है उसी में आप देखेंगे कि डो हमारा बंधने लगेगा। अगर ज़रूरत पड़े तो आप फ्यू ड्रॉप्स ऑफ वाटर डालिए। बिल्कुल ही देखिए मैं थ्री ड्रॉप्स ही वाटर ले रही हूँ और अच्छे से इतने ही पानी में अच्छे से डो बंध के रेडी हो जाएगा। तो हमारा डो रेडी है। तो हमें रोटी जैसा सॉफ्ट डो लगाना है और इस पर फ्यू ड्रॉप्स ऑफ oil डाल के इसे हम टेन मिनट्स का रेस्ट देंगे। तो अब टेन मिनट्स के रेस्ट के बाद हम इस डो को एक और बार नीड कर लेंगे और बड़े लेमन के साइज़ के बॉल्स रेडी कर लेंगे। तो अब लुई को लेकर हम उसे फ्लैटन आउट कर देंगे और ड्राई फ्लोर में रोल करके इसे बेलना शुरू कर देंगे। तो हम ट्राई करेंगे कि हम खाखरा को जितना पतला बेल सके उतना अच्छा है, क्योंकि खाखरा यूजुअली रोटी से भी पतला होता है। तो आप ट्राई करें बहुत ही पतला बेलने का। हमने onion khakhra में रॉ onion की पेस्ट यूज़ करी है, लेकिन अगर आप चाहें तो onion को हल्का सा सौते करके उसकी पेस्ट बना के भी ऐड कर सकते हैं। और वैसे भी जब हम खाखरा सेकेंगे तो onion की रॉनेस एकदम चली जाएगी और वो जो रॉ स्मेल रहती है onion की वो नहीं आएगी। तो देखिए मैंने खाखरा ऑलमोस्ट बेल लिया है और इसे जितना पतला कर सकती थी उतना मैंने अच्छे से स्प्रेड कर लिया है और ये रोटी से भी थोड़ा और पतला बेला है मैंने।
तो एकदम रेडी है ये खाखरा बेल के। अब हम तवा को हीट कर लेंगे। तो मैंने गैस ऑन कर दिया है और तब तक मैं सेकेंड खाखरा भी बेल लेती हूँ। तो अब तवा गरम हो गया है, तब इस पर हम अपसाइड डाउन करके खाखरा डाल देंगे। और जब तक कि इसमें इस तरह से छोटे छोटे बबल्स आए तब तक कुक करेंगे और उसे फ्लिप कर देंगे। तो हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही खाखरा को सेकना है। खाखरा सेकने के लिए आप इस तरह का वुडन प्रेसर या कोई कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर ही खाखरा को सेकेंगे। तो देखिए दूसरी साइड से अच्छे से ब्राउन स्पॉट्स आ गए हैं, तब इस पर हम घी अप्लाई करेंगे और अच्छे से सेक लेंगे। आप oil भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप फ्लेम हाई रखेंगे तो खाखरा क्रिस्प नहीं होगा, इसलिए मैंने फ्लेम लो रखी है और इसे प्रेशर देकर हल्का सा सेकते जाएंगे। अब दूसरी साइड पर भी मैंने घी लगा लिया है और फ्लिप करके दूसरी साइड से भी हम अच्छे से सेक लेंगे। तो बस इसी तरह हल्का हल्का प्रेशर देते जाइए और खाखरा को सेकते जाइए। तो देखिए ये दोनों साइड से अच्छी ब्राउनिंग इफ़ेक्ट आ गई है। तो मैं आपको खाखरा की क्रिस्पीनेस सुना देती हूँ।
क्रिस्प हो गया है।
तो इसे मैं निकाल लेती हूँ एक टिश्यू पेपर पर, जिसे मैंने न्यूज़पेपर पर स्प्रेड कर दिया है। तो इसी तरह से हम सभी खाखरे सेक लेंगे। जब आप बल्क में खाखरा बना रहे हों तो इस तरह से आप कच्चा पक्का उसे सेक लीजिए, यानी आधा कच्चा आधा पक्का दोनों साइड से आप ऐसे रफली सेक लीजिए और रोटियों को एक के ऊपर एक स्टैक करके रख दीजिए, ताकि जब ये तीन चार घंटे के बाद आप देखेंगे तो उसमें से मॉइस्चर कम हो गया होगा और रोटी जो है वो थोड़ी सी सूख गई होगी। तो यही हमारा मोटिव है कि सूखी रोटी को जब आप सेकेंगे तो वो जल्दी से क्रिस्प हो जाएगी और आपका जो खाखरा सेकने का टाइम है वो रिड्यूस हो जाएगा और आप फटाफट से ज़्यादा खाखरे बना पाएंगे। तो रेडी है हमारे खाखरा और इन्हें मैंने सर्व कर दिया है। तो इस crispy और tasty खाखरे को आप एंजॉय कीजिए चाय के साथ any time. And for more interesting recipes subscribe to my channel.